नमस्ते, गुड मॉर्निंग। तो आज है day 16 the Seth material book reading Seth speaks by Jane Roberts. तो अब तक हमने काफी कुछ अलग अलग चैप्टर्स पढ़े जिनमें हमने लाइफ के अलग अलग पहलू के बारे में, अलग अलग परिस्थितियों के बारे में हमने समझा। कल हमने पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर के बारे में हमने समझ ली। तो चलिए आज के दिन को हम प्रारंभ करते हैं। आज का दिन है ईगो, अहंकार। यानी कि अगर इसको चालू करने से पहले जिन लोगों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और लाइक, तो वो हमारी हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक कर दे, शेयर कर दे और कमेंट करे। तो चलिए शुरू करते हैं। ईगो, ईगो यानी कि अहंकार। शेत कहते हैं, शेत कहते हैं अहंकार एक ईर्ष्यालु देवता है और वह अपने हितों की पूर्ति चाहता है। शेत कहते हैं अहंकार एक ईर्ष्यालु देवता है और वह अपने हितों की पूर्ति चाहता है। वह उन आयामों को छोड़कर किसी भी आयाम की वास्तविकता को स्वीकार नहीं करना चाहता जिसके भीतर वह सहज महसूस करता है और समझ सकता है। यानी कि हमारा ईगो हम किसी भी चीज, हमें किसी भी चीज को समझने नहीं देना चाहता है। इसका उद्देश्य सहायता करना था, लेकिन इसे अत्याचारी बनने की अनुमति दे दी गई है। फिर भी यह आमतौर पर अपेक्षा से कहीं अधिक लचीला और सीखने के लिए उत्सुक है। यह मूल रूप से उतना कठोर नहीं है जितना लगता है। इसकी जिज्ञासा बहुत मूल्यवान हो सकती है। तो ईगो को हमें यूज करना है हमारी हमारी आंतरिक परिस्थिति को और उन्नत स्थिति की ओर ले जाने के लिए, हमारी बाहरी परिस्थिति को और उन्नत स्थिति को और पहुँचाने के लिए हमें ईगो का यूज करना है, जबकि हम ईगो के गुलाम बन बन रहे हैं। शेठ पूछता है, आपके लिए यह सीखना इतना कठिन क्यों है कि स्वतंत्रता क्या है?
मैं आपसे पूछता हूँ, आप क्या सोचते हैं कि एक फूल कितनी दूर तक पहुँच पाएगा यदि सुबह यह अपना चेहरा आकाश की ओर करे और कहे, मैं सूरज की मांग करता हूँ और अब मुझे बारिश की जरूरत है, इसलिए मैं इसकी मांग करता हूँ और मैं मधुमक्खियों से मांग करता हूँ कि वे आए और मेरा पराग ले जाए, इसलिए मैं मांग करता हूँ कि सूरज एक निश्चित संख्या में घंटों तक चमकता रहे और बारिश एक निश्चित संख्या में घंटों तक होती रहे और मधुमक्खियाँ आए, मधुमक्खियाँ ए बी सी डी और ई, क्योंकि मैं यह स्वीकार नहीं करूँगा कि कोई अन्य मधुमक्खियाँ आए। तो ये है ईगो। ईगो चाहता है कि जैसा वह चाहता है दूसरे लोग उसी तरीके से अ, अ, उसके साथ बर्ताव करे और वो जो चाहता है वैसा ही करे। लेकिन हमने कभी फूलों से, हमने कभी पेड़ पत्तों से ऐसा नहीं चाहा कि वे जैसा वो चाहते हैं वैसा उसके इर्द गिर्द होता रहे, क्योंकि कोई भी फूल ये नहीं चाहता कि वह टूट के कोई उसे तोड़ ले और और वो, वो और उसको उसको तोड़ के कहीं और फेंक दे, उसकी सुगंध को उसको मचल दे, ऐसा कभी भी कोई फूल नहीं चाहता। लेकिन फिर भी वो सब चीजें उसको एक्सेप्ट कर रहा है। कोई भी पेड़ पत्ता फूल ये नहीं चाहता कि वो अपने पेड़ से जुदा हो जाए, अपने ओरिजिनेटर से जुदा हो जाए, लेकिन फिर भी उसके वो, वो हर एक चीज को एक्सेप्ट कर रहा है। तो सब कुछ अपने आप वो होने दे रहा है। मैं मांग करता हूँ कि अनुशासन लागू हो और धरती पर धरती मेरी आज्ञा का पालन करे। और मैं सूर्य को अपनी अपनी किसी सहजता की अनुमति नहीं देता, लेकिन मैं मिट्टी को अपनी कोई सहजता नहीं देता। और मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि सूरज जानता है कि वह क्या कर रहा है। मैं मांग करता हूँ कि ये सभी चीजें अनुशासन के मेरे विचारों का पालन करें। तो ये अहंकार चाहता है। अहंकार ये चाहता है कि जैसा मैं सोचूं, जैसा मैं समझूं, उसी तरीके से दुनिया को चलना होगा। ये ईगो है। और मैं तुमसे पूछता हूँ, कौन सुनेगा? क्योंकि सूर्य की चमत्कारी सहजता में अनुशासन है जो आपसे पूरी तरह से बच जाता है, और वह ज्ञान जो हम जानते हैं उससे परे है।
तो तो Seth हमसे पूछते हैं कि कौन सुन रहा है इस, इन, इन बातों को कौन सुनेगा? क्योंकि सूर्य की चमत्कारी सहजता में अनुशासन है जो आपसे पूरी तरह से बच जाता है। सूर्य सूर्य हमारे ईगो से वो बच रहा है क्योंकि उसके पास वो चमत्कारी शक्ति है, ज्ञान है जो हमसे परे है, उससे भी परे है। हम जो ज्ञान जानते हैं ये उससे भी परे की बात है। और मधुमक्खियों के एक फूल से दूसरे फूल तक के सहज खेल में, मधुमक्खियों के एक फूल से दूसरे फूल तक के सहज खेल में हम आप जो जो भी जानते हैं उससे परे एक अनुशासन है। तो ये एक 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 अनुशासन से दुनिया चल रही है, एक से दूसरे की ओर, दूसरे से तीसरे की ओर। हर एक घटना हर एक दूसरी घटना को प्रभावित करता जा रहा है। ये अनुशासन से हो रहा है। ये ऐसा अनुशासन है जो हम नहीं जानते, लेकिन फिर भी हम ये चाहते हैं कि जैसा मैं चाहूं वैसा मेरे पीछे लोग करते जाए। ये भी एक ईगो का पार्ट हो जाएगा। और नियम और नियम जो उनके अपने ज्ञान का पालन करते हैं, और नियम जो उनके अपने ज्ञान का पालन करते हैं, और आनंद है जो आदेश से परे है। आप देखिए, सच्चा अनुशासन केवल सहजता में पाया जाता है। सहजता अपना क्रम जानती है। आपके तंत्रिका तंत्र की सहज कार्य प्रणाली में हम क्या पाते हैं? हम यहाँ डीन का सिर देखते हैं जो उसके कंधों पर टिका हुआ है, और बुद्धि जो अनुशासन की मांग करती है, और फिर भी फिर भी यह सब आंतरिक स्व और तंत्रिका तंत्र की सहज कार्य प्रणाली पर निर्भर करता है, जिसके बारे में बुद्धि बहुत कम जानती है। यानी कि जैसे हम आजकल मेडिकल साइंस में ये काफी सारी बातें कम जानी जा रही है कि ये बॉडी कैसे चल रही है, किसके आदेश से अपने अंदर ऐसे चेंजेस लाते हैं जिससे बीमारियां प्रकट हो रही है। इसके बारे में काफी कम जानकारी मेडिकल साइंस को है। तो ये भी, ये हमारे आंतरिक स्व और हमारी जो सिस्टम है, ऑर्गेनिक सिस्टम है, तंत्रिका तंत्र यानी कि nervous system, organic systems, autoimmune system, ये सब मिल के ये सब चला रहे, एक अनुशासन से ये सब चल रहा है। लेकिन अभी भी मेडिकल सिस्टम, उनकी जो कन्वेंशनल मेडिसिन मेडिसिनल सिस्टम है, वो अभी भी उसकी खोज में लगा हुआ है कि ये कैसे सब कुछ हो रहा है, उसके पीछे क्या है, वो अभी तक उसको जान नहीं पाए। क्यों? क्योंकि उसके पीछे ऐसी चीजें हैं जिसको हम देख नहीं सकते, जिसको लेबोरेटरी में साबित नहीं किया जा सकता, जैसे कि इंटेलिजेंस, इंटेलेक्ट हम किसी भी लेबोरेटरी में उसको खोज नहीं सकते, उसकी वैल्यू नहीं जान सकते लेबोरेटरी से, ब्लड में से उसकी वैल्यू नहीं जान सकते। तो इसी अगर ये जान नहीं सकते, लेकिन फिर भी कन्वेंशनल मेडिसिन इसको मानता है कि इंटेलेक्ट है, इंटेलिजेंसी है, फिर भी वो ऐसी चीजों को मना कर रहा है जो जो इसको आ, समझा रहा है कि भाई ये सब बीमारियाँ कैसी हो रही है, कैसे हो रही है, फिर भी उसको ये उसकी अपनी ईगो है जो इन इन उनकी ईगो से ये सब परे की बात है। और उस सहज अनुशासन के बिना कंधों पर बैठकर अनुशासन की मांग करने का कोई अहंकार नहीं होगा। आप उन बच्चों की तरह है, आप आप उन बच्चों की तरह है जिनके पास खेल है और आप सोचते हैं कि खेल हर कोई खेलता है। भौतिक जीवन नियम नहीं है। आपके पृथ्वी आपकी पृथ्वी के निर्माण से बहुत पहले से ही पहचान और चेतना मौजूद थी। आप जान आप मानते हैं कि किसी भी व्यक्तित्व को भौतिक दृष्टि से प्रकट होना चाहिए। चेतना पदार्थ के पीछे की शक्ति है, चेतना पदार्थ के पीछे की शक्ति है और यह भौतिक के अलावा कई अन्य वास्तविकताओं का निर्माण करती है। यह फिर से आपका अपना दृष्टिकोण है जो वर्तमान में इतना सीमित है कि आपको ऐसा लगता है कि भौतिक वास्तविकता अस्तित्व का नियम और तरीका है। आपकी वर्तमान चेतना का स्रोत और शक्ति कभी भी भौतिक नहीं रही है और यहाँ मैं हूँ बहुतों को यह भी पता नहीं है कि ऐसी कोई भौतिक प्रणाली मौजूद है। भौतिक प्रणाली एक भ्रम है, लेकिन आपको इसे स्वीकार करना चाहिए और अपने दृष्टिकोण से इसके परे मौजूद वास्तविकता को समझने का प्रयास करना चाहिए। आप अपनी स्वयं की पहचान के आंतरिक हिस्सों को वस्तुनिष्ठ नहीं बना सकते हैं और इसीलिए आप इन्हें उन्हें समझ नहीं पाते हैं। आपकी ऊर्जा का इतना हिस्सा भौतिक उत्पादनों में खर्च हो जाता है कि आप अपनी वास्तविकता के अलावा किसी अन्य वास्तविकता का अनुभव ही नहीं कर पाते। जैसे बच्चे ब्लॉकों से खेलते हैं, आप अपना ध्यान भौतिक ब्लॉकों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। जब आप उनके परिप्रेक्ष्य दृष्टिकोण में रहते हैं तो भौतिक ब्लॉक आपको बहुत वास्तविक लगते हैं। अन्य आकृतियां और रूप जिन्हें आप समझ सकते हैं, आप नहीं देख पाते। यहाँ तक कि अन्य वास्तविकताओं को समझाने में भी मुझे शब्दों और आकृतियों का उपयोग करना होगा, अन्यथा आप मुझे नहीं समझ पाएंगे। जैसे कि मैं हर बार हर एक हर एक टॉपिक में एक टॉपिक के रिलेटेड यहाँ पर चित्र रखता हूँ, आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे। तो उनके बिना हम समझ नहीं पाते हैं। हम आकृतियों के बिना, हम चित्रों के बिना, भौतिक चीजों के बिना इन चीजों को समझ नहीं पा रहे, क्योंकि अभी भी हमारा मन उन भौतिकता से जुड़ा हुआ है और इसमें कुछ गलत नहीं है। ये कोई ये कोई ऐसी कोई चीजें गलत नहीं है कि हम भौतिकता से जुड़े और इन सब चीजों को समझें, क्योंकि हम हमें इन चीजों से जुड़ के हमें समझना है spirituality को, क्योंकि इन सभी में spirituality है, वो पार्ट है जिनसे ये उद्भव हुआ है, क्योंकि सौ सभी का सोर्स तो एक ही है, उस एक से ये सब जन्म ले रहा है। जैसे कि मैं, मेरी आवाज, आपके हाथ में रखा हुआ फोन या फिर लैपटॉप या किसी भी चीज जो भी आ, आपके इर्द गिर्द है, आपके आसपास, आप खुद, हम सब उस एक से बने हुए हैं। मानव जाति एक मंच है जिसके माध्यम से चेतना के विभिन्न रूप यात्रा करते हैं। तो ये हमारा शरीर एक मंच है जिससे हमारी चेतनाएं, हम सबकी चेतना तो एक ही है, वो एक से उभरी हुई चेतना के अंश इस यात्रा पर विभिन्न रूप में यात्रा कर रहे हैं। आपकी उभरती चेतना के लिए एक प्रशिक्षण प्रणाली है। कोई गुस्से वाला है, कोई चिंता वाला है, कोई दुख वाला है, कोई शांत रहने वाला है, कोई खुश रहने वाला है, कोई कोई बोझ को उठाने वाला है। ऐसे हम सब अलग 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 शरीर से अलग अलग अनुभव कर रहे हैं। ये हमारी यात्रा का एक पार्ट है। वो सब कुछ गलत नहीं है, वो सब कुछ सही है अपनी जगह पे। लेकिन जब हम इससे अवेयर हो जाए, जब हम इससे अवेयर हो जाते हैं तो हम इससे ऊपर उठ जाते हैं। तो आपकी उभरती चेतना के लिए एक प्रशिक्षण प्रणाली है। ये जो हमारा शरीर है, हमारी दुनिया है, वो एक प्रशिक्षण प्रणाली है। इससे पहले कि आपको वास्तविकता की अधिक व्यापक और खुली प्रणालियों में जाने की अनुमति दी जाए, आपको पहले ऊर्जा को संभालना और भौतिक भौतिकीकरण, विचार और भावना के ठोस परिणाम को देखना सीखना होगा।
इससे पहले कि हमारी वास्तविकता की अधिक व्यापक और खुली प्रणालियों में जाने की हमें अनुमति दी जाए, हमें पहले अपने ऊर्जा को संभालना और भौतिक भौतिकीकरण, विचार और भावना के ठोस परिणाम को देखना सीखना होगा। कैसे हमारे भावनाएँ, हमारे विचार, कैसे हमारे हमारे इर्द गिर्द वातावरण को, हमारे एनवायरनमेंट को, हमारे फ्यूचर को इम्पैक्ट कर रहा है, असर कर रहा है, वो हमें सीखना होगा, देखना होगा। कैसे हम भौतिक को भौतिकीकरण कर रहे हैं वो हमें सीखना होगा, देखना होगा। कैसे हम अपनी ऊर्जा को संभाले वो भी हमें सीखना होगा, देखना होगा। तो ये ये अहंकार के बारे में है। ईगो एक उसी चेतना का पार्ट है, जैसे श्रीमद् भगवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कि कंस भी मैं हूँ, चोर भी मैं हूँ, उसकी चोर चोरी करने की जो समझ है वो भी मैं हूँ, रावण भी मैं हूँ, राम भी मैं हूँ, कृष्ण भी मैं हूँ, कंस भी मैं हूँ। तो सब वही है, कुछ है ही नहीं और कुछ। क्योंकि जब भी ईगो की बात आती है तब हमारे सामने ऐसे व्यक्तित्व आते हैं जैसे रावण, कंस, ये सब ईगोइक व्यक्तित्व है। लेकिन भगवान श्री कृष्ण खुद कहते हैं कि वो सब मैं हूँ, यानी कि वो परमात्मा ही है, सब कुछ परमात्मा है। तो हमें क्या करना है? हमें कुछ नहीं करना, बस हमें अपना काम करना है। वही तो श्रीमद् भगवद गीता में श्री कृष्ण जी कहते हैं कि हम सबको सिर्फ अपना अपना काम करना है, हमें अपने काम पर फोकस करना है। दुनिया अपने आप चल रही है, वो सब कुछ अपने आप, जो भी प्रॉब्लम्स हमारे ईगो को लग रहा है कि ये प्रॉब्लम है मुझे ये ठीक करना है, वो प्रॉब्लम है मुझे वो ठीक करना है, वो सब अपने आप हल हो जाएगा। और काफी सारे चीजें मैंने मैंने अपने खुद की लाइफ में महसूस की है, देखा है और और समझा है। और अब कुछ ऐसी चीजें जो सामने आई कि मुझे लगता है कि ये प्रॉब्लम है, तो इ, हमारा जो ईगोइक सेल्फ है वो हमें एक प्रॉब्लम से जब हम निकलना चालू होते हैं तो हमारे सामने एक दूसरी प्रॉब्लम रख देता है ताकि हम उसी में उलझे हुए रहें। तब धीरे धीरे मेरी लाइफ में वो मुझे समझ आया कि कोई भी परिस्थिति हो उसमें मुझे अपने आप पर फोकस करना है। हम सबको अपने आप पर फोकस करना है, अपने गोल को फोकस करना है, अपने काम के प्रति ध्यान रखना है, वही चीज हमें करनी है। तभी हम अपनी चेतना की ओर और नजदीक की ओर चले जाएँगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye, take care, love you all.